अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ के उर्दू के रोशनी के बुक से चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है suraj ka Ghoda. बहुत ही लंबा ये चैप्टर है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मात्र ये दो तीन पेज का होगा, ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो दस पेज का होगा, नहीं तो पंद्रह पेज का होगा। नहीं, ये चैप्टर जो है ना टोटल तीस पेज में फैला हुआ है, यानी कि तीस पेज का है ये चैप्टर, ये कहानी इतना लंबा। आप लोग खुद सोचिए, आप खुद बुक ओपन कर कर देख सकते हैं, रोशनी बुक का बहुत ही ज़्यादा लंबा है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को इस चैप्टर को, इस कहानी को एकदम शॉर्ट करके पढ़ाऊंगी ताकि आप लोगों का एक भी प्रश्न इस चैप्टर से पूछे तो आप एक भी क्वेश्चन छोड़ कर ना आए। सारा का सारा आप लोग क्वेश्चन बना लेंगे, हर एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूंगी जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाने की संभावना होती है। और इस तरह आप लोग का चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा और इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग यूँ चुटकियों में बना कर आ जाएंगे, एक भी छोड़ कर नहीं आना है आप लोगों को, ठीक। तो देखिए, ये चैप्टर एक कहानी है, अफसाना, और ये एक कन्नड़ कहानी है। ये जो चैप्टर, ये कहानी कन्नड़ भाषा में पहली बार u r anant murti ने लिखा था। याद रखिएगा, कौन सी भाषा में? कन्नड़ भाषा, कन्नड़ भाषा जो कि कर्नाटक में बोली जाती है, ठीक। तो इस कहानी को पहली बार u r anant murti ने कन्नड़ भाषा में लिखा है, ठीक। तो इसीलिए ये कहानी क्या है, कन्नड़ कहानी है। लेकिन इस कन्नड़ भाषा में लिखी हुई कहानी को उर्दू भाषा में ट्रांसलेट करने का काम किसने किया, तो वो किए थे हैदर जाफरी सैयद ने। तो देखिए, इस चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर हो गए u r anant murti, याद रखिएगा इस चैप्टर के लेखक, ठीक, मुसन्निफ़। और इस चैप्टर के मुतरजिम ट्रांसलेटर जो हैं वो है हैदर जाफरी। ये कन्नड़ भाषा से उर्दू भाषा में ट्रांस ट्रांसलेट किए हैं, जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है, ठीक। तो मुतरजिम याद रखिएगा हैदर मोहम्मद हैदर जाफरी सैयद, ठीक। ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो चलिए मैं आप लोगों को इस चैप्टर की शुरुआत कर देती हूँ, क्योंकि राइटर के बारे में तो लिखना उखना है नहीं, ठीक। और रही बात, आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करके बोल रहे हैं कि रोशनी बुक का चैप्टर वाइज जिस तरह पढ़ा रही हूँ उस तरह क्वेश्चन आंसर भी कराइए, तो जी बिल्कुल क्वेश्चन आंसर मैं आप लोग को कराऊंगी, टेंशन नहीं लीजिए। जिस तरह आप लोग को चैप्टर वाइज पढ़ा रही हूँ वन टू थ्री फोर, अभी फोर्थ चैप्टर पर हम लोग पढ़ रहे हैं ना, टोटल आप लोग रोशनी के बुक में ट्वेल्व चैप्टर है, तो पूरा बारह का बारह चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। फिर मैं आप लोग को चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर भी कराऊंगी, धैर्य रखिए। आप लोग को उर्दू में तो टेंशन लेना ही नहीं है जब तक मैं हूँ, ठीक है। तो चैप्टर वाइज कराऊंगी क्वेश्चन आंसर, लेकिन अभी फ़िलहाल आप लोग चैप्टर वाइज पढ़िए, कंटेंट को समझिए, इस कहानी, इस चैप्टर को समझिए कि आखिर क्या दिया गया है। अगर आप लोग पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं तो आप लोग अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता भी है ना इस चैप्टर से, आप लोग खुद बना लेंगे, ठीक है। तो चैप्टर कंटेंट सीखना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो चलिए मैं आप लोगों को इस कहानी को समझा देती हूँ। देखिए, ये जो कहानी है, इस कहानी का, इस अफसाना का जो मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर जिस पर ये कहानी लिखी गई है वो है वेंकट कृष्णा जोइसा। ठीक, लोग इनको सिर्फ कृष्णा जोइसा बुलाते हैं। ठीक, इनका पूरा नाम है वेंकट कृष्णा जोइसा। और इस चैप्टर में, में मतलब इस कहानी में और भी किरदार है, जैसे कि अनंत मूर्ति यानी कि खुद लेखक हैं, जो राइटर इस कहानी को लिखे हैं वो खुद अपने आप को इसमें, इस कहानी में शामिल किए हैं। ठीक, तो अनंत मूर्ति खुद हैं लेखक, उसके बाद से शकुंतला है, सुब्बा है। ठीक है, अनंत मूर्ति, अब इस कहानी की शुरुआत करती हूँ मैं। बता रहे हैं अनंत मूर्ति इस कहानी में कि अनंत मूर्ति खुद यानी कि राइटर जो हैं अनंत मूर्ति और वेंकट कृष्णा जोइसा, ये बचपन के मतलब जिगरी दोस्त रहते हैं, एकदम बेस्ट फ्रेंड, क्लासमेट, मतलब एक साथ ही। वेंकट कृष्णा जोइसा अनंत मूर्ति से बड़े रहते हैं, लेकिन बार बार मतलब अपने क्लास में फेल होने की वजह से मतलब ये पीछे ही रह जाते हैं और अनंत मूर्ति के साथ ये पढ़ाई करते हैं। अनंत मूर्ति छोटे रहते हैं, फिर भी वेंकट कृष्णा जोइसा ये बड़े होने के बावजूद भी बार बार फेल होंगे तो नीचे ही क्लास में ना रहेंगे, तो दोनों एक ही क्लास में जो है ना पढ़ रहे होते हैं, क्लासमेट थे और एक तरह से जिगरी दोस्त थे, एक भी बात नहीं छुपाते थे और एक साथ पढ़ाई करते थे। ठीक, एक दिन हुआ क्या कि जब मतलब उस स्कूल से ये लोग अलग हुए, मतलब उस स्कूल को छोड़ दिए, तो वेंकट कृष्णा जोइसा उनका अपना एक अलग लाइफ हो गया और अनंत मूर्ति ये अपने अलग रास्ते पकड़ लिए, मतलब दोनों अलग अलग हो गए, लेकिन बातचीत होती थी। ठीक है, लेकिन ये नहीं भूलिएगा कि एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं। वेंकट कृष्णा जोइसा इनकी ज़िंदगी अलग हो गई उस स्कूल से निकलने के बाद और अनंत मूर्ति की ज़िंदगी अलग हो गई। ठीक है, अनंत मूर्ति तो आगे जाकर ये लेखक बन गए, राइटर, जो कि इस कहानी को लिखे हैं अनंत मूर्ति, ये क्या बन गए, पढ़ लिख कर ये राइटर बन गए। और वेंकट कृष्णा जोइसा क्या बने, आप लोग सोच रहे होंगे कि वेंकट कृष्णा जोइसा भी ये भी कोई बड़ा प्रोफेसर बना होगा या फिर कोई बड़ा आदमी बना होगा, लेकिन जी नहीं, बिल्कुल ऐसा आप अगर सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत है। वेंकट कृष्णा जोइसा जो है ये तेल मालिश करने वाला बन जाता है बड़े होकर। सोचिए, बार बार स्कूल में फेल आता था, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा तो यही ना होगा। तो वेंकट कृष्णा जोइसा क्या बन जाता है बड़ा होकर, तो ये तेल मालिश करने वाला बनता है। उसके साथ साथ ये ज्योतिषी भी जानता है। ठीक, वेंकट कृष्णा जोइसा। और भूत प्रेत भगाने वाला जो वो उपाय वगैरह होता है, भूत प्रेत के बारे में इसके आ, कृष्णा जोइसा के पास नॉलेज रहता है और जड़ी बूटियों का भी ये नॉलेज रखता है। मतलब आप बोल सकते हैं लोगों की सेवा करना, भूत प्रेत भगाना, इस तरह का काम ये करता है। और जो तेल मालिश करता है वो इंसान सोचिए ना कितना मजबूत होगा, तो ये बहुत ज़्यादा हट्टा कट्टा भी रहता है। ठीक, तो इस तरह वेंकट कृष्णा जोइसा बड़ा होकर स्कूल से, मतलब स्कूल से जब इन दोनों की ज़िंदगी अलग हुई, वेंकट कृष्णा जोइसा अपना अलग ज़िंदगी मतलब जीने लगा और उसके बाद से अनंत मूर्ति इनका अलग रास्ता पकड़ा। मतलब दोनों स्कूल से निकलने के बाद अनंत मूर्ति तो राइटर बन गए, लेकिन वेंकट कृष्णा जोइसा एक तेल मालिश करने वाला बन गया। ठीक, तो उसी के बारे में अनंत मूर्ति बता रहे हैं अपने मित्र, अपने फ्रेंड वेंकट कृष्णा जोइसा के बारे में इस चैप्टर में बताए हैं। उनकी ढेर सारी एकदम ठूस ठूस कर तारीफ़ की है, आप बोल सकते हैं। ये चैप्टर पता है तीस तीस पेज का क्यों है? क्योंकि मतलब अट्ठाईस पेज में तो सिर्फ अनंत मूर्ति अपने मित्र वेंकट कृष्णा जोइसा की तारीफ़ ही किए हैं, एकदम बहुत ही ज़्यादा, मतलब दिल खोल कर तारीफ़ किए हैं वेंकट कृष्णा जोइसा की। ये ज्योतिषी जानता है, जड़ी बूटी का भी नॉलेज रखता है। एक आदमी इसके पास आया था, ठीक, उसका हालत ख़राब था तो जड़ी बूटी वगैरह खिलाया और उसके बाद से ये भूत प्रेत को भी भगाता है, ज्योतिषी भी जानता है कौन से पेड़ से कौन कौन से पेड़ की पत्ती खाने से कौन सी बीमारी दूर हो जाती है, ये सब जानता है। मतलब ढेर सारी भर भर के तारीफ़ किए हैं इस चैप्टर में और इसीलिए चैप्टर तीस पेज का, मतलब तीस पेज लंबा हो गया है। ठीक है, तो हम तारीफ़ तो मैं आप लोगों को बता दी शॉर्टकट में कि ये ज्योतिषी है, ज्योतिषी जानता है, जड़ी बूटी जानता है, तो ठीक है। अब देखिए लास्ट में, लास्ट दो पेज में जो कहानी है, रियल की कहानी, वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए अनंत मूर्ति एक बार जो है ना वेंकट कृष्णा जोइसा के गांव जाते हैं इनसे मुलाकात करने के लिए। भाई बचपन के दोस्त रहते हैं, सिर्फ बचपन में ही मिले रहते हैं, अब इतने सालों बाद फिर से अनंत मूर्ति को अपने दोस्त वेंकट कृष्णा जोइसा से मिलने का आ, मतलब मन हुआ, तो वो सोचे कि चलो हम चलते हैं वेंकट कृष्णा जोइसा के घर। ठीक, तो अनंत मूर्ति वेंकट कृष्णा जोइसा के गांव जाने लगे, लेकिन रास्ते बाज़ार में ही जो है ना अनंत मूर्ति को इनके मित्र कृष्णा जोइसा मिल गए, है ना। तो रास्ते में जब मिल गए तो कृष्णा जोइसा अपने मित्र अनंत मूर्ति को रास्ते में मतलब बोले थे अब चलिए हमारे घर, अब सैर करते चलते हैं, बातें करते चलते हैं, घूमते फिरते, ठीक है। तो कृष्णा जोइसा अपने मित्र अनंत मूर्ति को लेकर जा रहे थे, बातें करते, ये देखिए, और रास्ते में दिखा रहे थे ये इस ये पेड़ जो है ना, इसकी पत्ती खाने से ये बीमारी दूर हो जाती है, इस पेड़ पर भूत चुड़ैल रहता है, भूत का साया, इस तरह वगैरह वगैरह। तो इस तरह बातें करते लेकर गए कृष्णा जोइसा अपने मित्र अनंत मूर्ति को अपने घर। घर जाने के बाद कृष्णा जोइसा की वाइफ थी, क्या नाम है कृष्णा जोइसा की वाइफ का? शकुंतला, याद रखिएगा, ठीक है। तो शकुंतला जो है वो अनंत मूर्ति की उतना ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं की, मतलब जिस तरह थी उसी तरह मिलनी, उतना ख़ास तौर से जैसे कि कोई मेहमान आता है ना, कोई गेस्ट आता है तो बहुत ज़्यादा उसकी रिस्पेक्ट की जाती है, उसका आदर सम्मान किया जाता है, तो उस तरह नहीं था। शकुंतला जो है ना जिस तरह थी उसी तरह मिल ली और उसके बाद से ज़्यादा रिस्पेक्ट वगैरह नहीं दी, ठीक। तो खैर कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद से शाम हुई तो कृष्णा जोइसा जो है ना अनंत अपने मित्र अनंत मूर्ति को बोले कि चलो मैं अब तुमको एक जगह लेकर चलता हूँ, ठीक। तो कृष्णा जोइसा अनंत मूर्ति को एक झोपड़ी में लेकर गए। झोपड़ी का दरवाज़ा खटखटाए तो अंदर से एक जो है ना आदमी दरवाज़ा खोलता है और बोलता है कि अंदर आ जाइए, ठीक है। तो कृष्णा जोइसा अनंत मूर्ति को झोपड़ी के अंदर लेकर चले जाते हैं और बैठाते हैं और फिर बोलते हैं कृष्णा जोइसा अपने दोस्त अनंत मूर्ति से कि देखो ये जो बूढ़े आदमी है ना, वो बूढ़ा आदमी रहता है, पूरा बूढ़ा हो गया रहता है, ज़ईफ़ आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बूढ़ा आदमी का कोई नहीं है, ना इसका बेटा है, ना बहू है, ना बेटी है, ना इसका पोता पोती, कोई भी नहीं है, ठीक है। ये एकदम बेसहारा है और इसीलिए मैं इसका सहारा बना हूँ। मैं इसको रहने के लिए झोपड़ी दिया, खाने पीने का इंतज़ाम करता हूँ ताकि अपनी ज़िंदगी को जी सके, कुछ ही तो दिन बचे हुए हैं, ठीक। तो इसीलिए मैं इसका सहारा बना हूँ। ये देखकर अनंत मूर्ति को अपने दोस्त पर और भी ज़्यादा गर्व हुआ कि देखो मेरा दोस्त जो है कितना मतलब दयालु है और कितना समाज सेवा करता है, ठीक है। और मतलब देखिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ ना, तीस पेज में जो है ना अनंत मूर्ति वेंकट कृष्णा जोइसा की तारीफ़ ही किए हैं। मतलब कौन कौन सी ये बीमारी को दूर किया, कितने लोगों की बीमारी दूर किया, ठीक है, और कितने भूत प्रेत चुड़ैल वगैरह को भगाया, <laughs> उसके बाद से कितने लोगों की मदद किया, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है ना कृष्णा जोइसा के बारे में अनंत मूर्ति तारीफ़ ही की है, ठीक। तो देखिए हुआ क्या, उस रात जो है ना, अब रात हो गई तो कृष्णा जोइसा जो है ना अनंत मूर्ति को फिर अपने घर वापस लाए और फिर बोले कि अब चलो सो जाते हैं खा पी कर। तो खा पी कर एकदम सो गए मस्त। और जब सुबह हुई तो पूरा गांव में शोर मचा कि वेंकट कृष्णा जोइसा का जो बेटा है, याद रखिएगा सुब्बा, कृष्णा जोइसा का बेटा कौन है, सुब्बा रहता है, ठीक है। तो पूरे गांव में ये शोर मच गया, पूरा एकदम तहलका मच गया कि वेंकट कृष्णा जोइसा जो है ना उसका बेटा सुब्बा, ये जितना भी उसके घर में सोना जेवरात जितना भी था, महंगी महंगी कीमती चीज़, वो मतलब जो है ना लेकर फ़रार हो गया है, भाग गया है। मतलब इसकी सुब्बा की माँ जो है शकुंतला, जो भी सोने चांदी की हीरे जेवरात वगैरह आप बोल सकते हैं, हार वगैरह जो भी जेवरात, अंगूठी, कान में का झुमका, ये सारा चीज़ जो है ना कीमती चीज़ वो घर में रखी रहती है। तो सबको लेकर जो है ना इसका बेटा सुब्बा फ़रार हो जाता है, भाग जाता है और ये पूरे गांव में शोर मच जाता है। अब बेचारी शकुंतला मतलब आ, सर पर हाथ रखकर और बैठी रहती है और बहुत ज़्यादा रोती है कि मेरा तो मतलब बेटा एक ऐसा निकला कि वो लेकर मेरा सारा सामान भाग गया, सोना चांदी का जितना भी मैं अपना जेवर रखी थी सब लेकर भाग गया, ठीक, अब मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ, ठीक। उसके बाद से इनके सुब्बा का जो पिताजी थे कृष्णा जोइसा, ये भी अब क्या करें, अभी अब ये सोच रहे थे, लेकिन ये गए एक झोपड़ी के पास खड़े थे, मतलब इन दिखाई नहीं दे रहे थे कृष्णा जोइसा। तो अनंत मूर्ति ढूंढ रहे थे कि आखिर कृष्णा जोइसा कहाँ गया, ठीक। तो देखें कि कृष्णा जोइसा जो है ना एक झोपड़ी है, आप बोल सकते हैं घर, झोपड़ी ही समझिए, झोपड़ी के पास खड़े हैं ऐसे टेक लगाकर, ठीक। तो ये अनंत मूर्ति उनके दोस्त जो है सोचे कि ये पक्का कुछ कर रहा होगा, चलो देखते हैं आखिर ये कर क्या रहा है। इसका बेटा लेकर जेवरात कीमती सामान भाग गया है घर से, ज़रूर ये टेंशन में होगा, ठीक, जाकर देखते हैं आखिर ये क्या कर रहा है अकेले खड़ा होकर, ठीक। तो अनंत मूर्ति गए कृष्णा जोइसा के पास और जाकर देखे तो क्या देखते हैं, ये जो कृष्णा जोइसा जो है ना सूरज के घोड़े को देख रहा है। अब यहाँ पर देखिए, समझिए कि suraj ka Ghoda किसे कहते हैं। suraj ka Ghoda चैप्टर का नाम है। देखिए suraj ka Ghoda जो है ना एक कीड़ा है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्रास हॉपर और आप बोल सकते हैं हिंदी में टिड्डा, और वही गांव देहात में बोला जाता है झिंगुर नहीं तो सुग्गा, ठीक है। तो वही जो है ना उसी को कहते हैं suraj ka Ghoda. तो अनंत मूर्ति जो है ना वो अपने दोस्त के पास गए, कृष्णा जोइसा के पास, तो वो देखे कि कृष्णा जोइसा जो है ना वो सूरज के घोड़े को देख रहा है, उस मतलब टिड्डे को देख रहा है, ग्रास हॉपर को, जो कि हरा कलर का होता है, ठीक है, उसको देख रहे हैं एकदम ध्यान से।
देखते ही जा रहे हैं, देखते ही जा रहे हैं। ये देखकर जो है ना अनंत मूर्ति शायद ये सोच रहे थे कि देखो कृष्णा जोईसा का बेटा सारा जेवरात लेकर भाग गया, फरार हो गया, लेकिन फिर भी कृष्णा जोईसा कितना शांत है, मतलब कितना इसको दुख पहुंचा होगा, किसी का अपना बेटा ऐसा कर सकता है। और बेचारा suraj ka Ghoda शायद इसको देखकर वो सूरज की एक नई किरण, मतलब एक नई उम्मीद जगाना चाहता हो अपने अंदर, ठीक है। तो इस तरह जो है ना आप बोल सकते हैं यहीं पर आप लोग का कहानी कंप्लीट होता है। आप लोग खुद 30 पेज का कहानी पढ़िएगा, पढ़ते पढ़ते मतलब आप बोल सकते हैं बोर हो जाएंगे, सो भी जाएंगे, ठीक, बहुत ही लंबा कहानी है। तो यहीं पर जो है आप लोग का कहानी कंप्लीट होता है। एकदम शॉर्टकट में मैं आप लोग को समझा दी। आई थिंक आप लोग को पूरी कहानी समझ में आई होगी, पूरा किरदार समझ में आया होगा, ठीक, और पूरा चैप्टर आप बोल सकते हैं पूरा चैप्टर समझ में आया होगा, ठीक। तो पूरी मतलब अफसाना, पूरा कहानी कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया तो भी कमेंट करके बताएं, और हाँ कोई भी कंफ्यूजन है तो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक। हमारी कोशिश यही रहती है कि हम आप लोगों को जो है ना अव्वल दर्जे का उच्च स्तर की शिक्षा दें, मतलब एकदम खरा नॉलेज, ठीक है। तो एक भी क्वेश्चन आप लोग को इस चैप्टर से नहीं छूटेगा, निश्चिंत रहिए। मैं आप लोग को शॉर्टकट में बता दी तो आप लोग सोच रहे होंगे कि सो हो सकता है कि मतलब इस चैप्टर से रिलेटेड और दूसरा क्वेश्चन पूछ दे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक। मैं जानती हूँ कि कहाँ से किस तरह का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो जितना मैं आप लोग को कहती हूँ उतना ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप चाहते हैं कि आप लोग का रिजल्ट दी बेस्ट आ सके, और हमारा भी उद्देश्य है कि आप लोग का रिजल्ट दी बेस्ट आ सके। इसीलिए मैं जो भी इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए वो हर एक चीज़ बता दी। बस अब निश्चिंत रहिए, इतना याद रखिएगा जो कुछ भी मैं आप लोगों को बताई हूँ, और बस इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप लोग यूँ चुटकियों में बना लेंगे, ठीक। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, पहली बार आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार इस चैनल पर आए हैं, तो मेरे वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप उसको क्लिक कर लें और घंटी को भी दबा लें। जैसे ही आप लोग ये करेंगे आप हमारे चैनल का एक सदस्य बन जाएंगे, एक मेंबर बन जाएंगे, और इस चैनल के साथ जुड़कर आप अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करके रिजल्ट दी बेस्ट ला सकते हैं, ठीक। तो जुड़िए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी को दबा लीजिए। उससे होगा ये ना कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।